आज हम लोग जंगली जानवरों के नाम जानेंगे। जंगली जानवरों को इंग्लिश में Wild animals बोलते हैं। Wild animals क्या होता है? वह जानवर जो जंगलों में पाया जाता है और जंगलों में ही रहता है, उसे जंगली जानवर कहते हैं। नंबर वन, Lion मतलब शेर। Lions are the second largest big cat species in the world. क्या आप जानते हैं जो Lions होते हैं वो इस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कैट का स्पीसीज है, यानी कि बिल्ली की प्रजाति है। नंबर टू, Elephant यानी हाथी। The African elephant is the world's largest land mammal. मतलब अफ्रीकन Elephant जो होते हैं, वो Elephant जो अफ्रीका में पाए जाते हैं, वो वर्ल्ड के सबसे बड़े प्राणी होते हैं जो ज़मीन में पाए जाते हैं। और
They are the world's largest land animal.
Elephant world का सबसे बड़ा land animal होता है। नंबर थ्री, Deer मतलब हिरन। A male deer is usually called a buck. मतलब एक पुरुष हिरन को इंग्लिश में बक बोलते हैं। A female deer is usually called a doe. यानी कि एक मादा हिरन को डो कहा जाता है इंग्लिश में। A young deer is usually called a fawn. एक बच्चा हिरन जो होता है उसको हम लोग इंग्लिश में fawn बोलते हैं। यंग Deer यानी कि Deer का चाइल्ड। नंबर फोर, Gorilla मतलब बनमानुष। Gorilla are one of our closest living relatives after chimpanzees and bonobos. Chimpanzee और बोनोबोस के बाद Gorilla ही मनुष्य का सबसे नज़दीकी प्रजाति है। मनुष्य Gorilla का ही एक विकसित रूप है। They share between 95% and 99% of our DNA. जिस तरह मनुष्यों में डीएनए पाया जाता है, मनुष्यों के खून में डीएनए पाया जाता है, उसी तरह Gorilla के अंदर भी 95% से लेकर 99% के बीच में डीएनए उनके शरीर में होता है, यानी कि उन लोगों के खून में भी डीएनए पाया जाता है। Number five, tiger.
मतलब बाघ। Tigers are the largest cat species in the world and third largest carnivore on land. Tiger इस वर्ल्ड का सबसे बड़ा कैट का स्पीसीज है और अर्थ का तीसरा सबसे बड़ा कार्निवोर है। कार्निवोर मतलब वो जानवर जो मांस खाते हैं। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।